हेलो गाइस, आज मैं बात करने जा रहा हूँ, जो हमाचल प्रदेश फ्रेस्ट डिपार्टमेंट में फ्रेस्ट कार्ट की बिकसी निकली हुई हैं, उनकी डिस्ट्रिबिशन के बारे में, उनकी एक्जैम पैटर्न कैसे रहने वाला है, कौन कौन सी डेट पे क्या-क्या इव आपको मिलते लिए, चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं आज का, तो जैसे आपको पता है हमाचल प्रदेश फ्रेस्ट डिपार्टमेंट में जो हम बात कर रहे हैं अभी उसमें भी कंसीज की बात करने जा रही है, तो इसमें जो धर्मशाला रिजन के लिए हैं, वो 11 प्रदेशन खरोना के लिए नाहन के लिए 13 हैं, रामपूल के लिए 4 पोस्टे हैं, सोलन के लिए 43 पोस्टे हैं, और दर्मशाला कि 6 और पोस्टे हैं, शमशी में 4 पोस्टे हैं, और शिम्मला डेवल जूल में भी वाई पोस्टे अलग से हैं ठीक है तो इस तरह से टोटल विकेंस जो ही वो 23 पोस्टेंज हैं यहां पर तो इस तरह से जो आपको यह डिफ्रेंट जो उनको लाटमेंट्स बेजी गई थी बैंडमेंट किये गए थे उसके कॉडिंग यह टोटल पोस्टे करते हैं तो जो यह नौटिफिकेशन आया है वो 14 जनवरी को आया हुआ है और जो इसकी आपको जो फॉर्म फिल करने है वो आप ऑल्लाइन और ओफलाइन मोड आपकी मर्जी है किसी एक प्रस्टाइब फॉर्मेट पे भी भेज सकते हो एक ती फ्रेस्ट डेपाटमेंट को और दूसरा इसका ओनलाइन मोड है जिसके लिए आपको साइट पे www.hpforest.nick.in पे क्लिक करना है और इस पे आप ओनलाइन मोड में भी एप्लिकेशन फिल कर सकते हो ठीक है तो यह इसका प्रसीजर है एप्लिकेशन फिल करने का इसली आप ओफलाइन और ओनलाइन मोड दोन फिल कर सकते हो ठीक है अब हम बात करते हैं कुछ important events जो इसके रहने वाले हैं तो उन्होंने इमिटेशन लिखा हुआ है कि जो departments को circles को imitate किया जाएगा वो 5 जनवरी को 5 जनवरी को उनको notification बेज दी गई है जो advertisements निकली हुए 14 जनवरी को निकली हुए date of submission of application form जो है वो जो उसकी last date है that is 15th feb 2019 रहेगी और जो remote areas है और travel areas है उनके लिए 27 feb तक है 15-12 दिन का इनको extra time मिल रहा है ठीक है इस तरह से next जो है वो जो evaluation parameter की जो seretinary है वो 16 days के अंदर मतल 28 feb तक और 2-15 March तक की approval हो जाएगी ठीक है फिर फिजिकल टेस्ट का जो notification वो 16-5 April के बीच में आ जाएगा date of physical test जो रहेंगी वो आपकी 6-16 April के बीच में रहने वाली है तो इस तरह से आप prepare कर सकते हैं कि April तक इसका जो physical test है वो होना start हो जाएगे ठीक है उसके बाद जो question paper required होंगे वो आप जो imitations है वो department से जो बेजी जाएगी circle से जो बेजी वाए जाएगी वो 27-17 से 20 April के बीच में बेज दी जाएगी और date of written exam जो रहने वाला है वो एक ही दिन में हो जाएगा और वो रहेगा 21st April को संडे के दिन 21 April को test का exam रहने बाला है तो इसलिए आपको अगर आप सोच रहे हो fresh guard बनने की तो आपको अभी से physical test का भी preparation करने पड़ेगे और side by side आपको exam की भी त्यारी करने पड़ेगी written test की भी त्यारी करने पड़ेगी ठीक है तो इसलिए आपको अभी से alert होना चाहिए और अभी से prepare हो जाना चाहिए इन सबी त्यारी के लिए next है नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं तो इसमें जो next error है वो evaluation जो होगी वो चार दिन के अंदर हो जाएगी तो 25th April तक ये काम खत्म हो जाएगा ठीक है उसके बाद collections of results जो है वो चार दिन के अंदर तो 29th जो अपरेल of evaluation parameters जो की एक भी करेने वाला है वो 30 से 6 मही तक 30 से 6 मही तक आपका ये हो जाएगा date of verification certification जो की तीन दिन करेने वाला है वो 9th मही तक ये भी काम हो जाएगा और उसके बाद है compilation of the merit list and declaration of the final result जो की 2 की दिन लगेंगे इसको तो इन्होंने इसके लिए बताया हुआ है कि वो 11 म तो ये था आज का वीडियो जो की notification पर बेस्ट है तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज सब्सक्राइब करना न भूलें और फ्रेंड्स के बिच भी शेयर करें ताकि वो भी इस notification के recording अप्लाई कर सकें और अपने विभिशे को secure कर सकें एक fresh gather बनके ठीक ह तो ये था इसका total वीडियो जिसमें इन्होंने dates बताई हुई है और आप इसके recording आप अप्लाई कर सकते हो ठीक है Thank you